आज मैं आपसे बात करूँगा एक ऐसे फोन की जो इनोवेशन के लिहाज से अपने वक्त से काफी आगे है सैमसंग गेलक्सी फोल मार्केट में मौझूद सबसे एक्सपेंसिव स्मार्टफोन है और इसकी फोल्डेबल स्क्रीन इसको हर दूसरे स्मार्टफोन से अलग बनाती है फोल्डेबन फोन का concept theoretically काफी पहले से है पर सैमसंग ने इस साल इसको सच कर दिखाया है तो इस रिव्यू में हमेशा की तरह सबसे पहले बात करते हैं गेलक्सी फोल के डिजाइन इस फोन की डिजाइन लेंग्विज देखें तो I would say that there is nothing whatsoever like it in the market except for the Huawei Mate X फोन delicate है और sensitive भी है जब गेलक्सी फोल्ड एपरिल में आया था तो इस फोन में कुछ hinge issues आये थे पर सैमसंग ने उन issues को resolve किया और दوبारा से इस फोन को launch किया ये एक ऐसा फोन है जो दूसरे normal phones की तरह ही काम करता है पर साथ ही जैसे आप किसी किताब को बंद करते हैं इस फोन के display को भी आप fold कर सकते हैं It looks pretty amazing Fold करने के बाद भी अगर आप इस फोन को हाथ में लेंगे तो it's a great phone to hold phone थोड़ा tall है पर ये काफी handy लगता है Right side पर power button है Volume rocker और finger print scanner है और top और bottom पर दो speakers दिये गए हैं जो कि काफी loud है इसके अलावा फोन के साथ एक specially designed cover भी आपको मिल जाता डिस्प्ले का रुक करें तो इस phone में आपको दो displays मिलती है एक 4.6 inch की cover display है और दूसरी 7.3 inch की main display इस phone की सबसे इची बात है कि अगर आपने phone को hold किया हुआ है तब भी it acts as a complete phone आप cover screen पर almost हर वो काम कर सकते हैं जो main screen पर करते हैं आप calls और message कर सकते हैं, photos क्लिक कर सकते हैं, apps operate कर सकते हैं, YouTube पर videos भी देख सकते हैं इस phone में apps continuity feature भी आपको मिलता है मतलब आप cover screen से main screen पर move कर सकते हैं without messing up the work you are doing साथ ही इस phone को operate करना बेहदी आसान है जैसे आप दूसरे Android phones को operate करते हैं, उतनी ही आसानी से इसको भी operate कर सकते हैं इस phone पर आपको smooth typing experience भी मिलता है क्योंकि यहाँ पर आपको दोनों हाथ से type करना पड़ता है जो की ज्यादा natural है camera की बात करूँ तो इस phone में आपको 6 cameras मिलते हैं Yes, you heard it right 3 cameras at the back, 2 above the main screen, 1 over the cover display इस phone की camera performance Samsung Note 10 Plus की तरह है phone daylight में बेतरीन photos क्लिक करता है और low light में भी एक capable shooter साबित होता है selfies में भी ये phone अच्छा perform करता दिखाई देता है इसके अलावा Galaxy Fold में Samsung ने Exynos 9825 processor यूज किया है यही chipset आपको मिलता है Note 10 और Note 10 Plus में भी phone में 12GB RAM और 512GB की internal storage है जो इस phone को extremely fast बनाती है phone lag नहीं करता और नहीं heat होता है high end games भी आप इस phone पर आसानी से खेल सकते हैं Galaxy Fold का एक बहुत interesting feature है कि इस phone में दो बैटरीज दी गई है यहाँ पर Samsung ने दो screen के लिए अलग अलग बैटरीज दी है दोनों बैटरीज मिलकर overall 4380 mh की capacity offer करती है Galaxy Fold आसानी से एक दिन तक का battery backup दे रहता है अगर आप heavy user है तो भी आपको एक दिन तक का battery backup दे जाएगा if you use the phone sensibly Galaxy Fold के बारे में यह सब बाते जानने के बाद आखिर में बात करते हैं कि यह phone आप के लिए कैसा साबित होगा सबसे पहली बात ही है कि इस phone की खीमत 1,65,000 है तो affordability यहाँ पर matter करती है यह first generation folding phone है एकदम नई innovation है तो इसकी durability कितनी है यह कुछ कहाँ नहीं जा सकता phone जैसा दिखता है उससे भी भेतर इसका user experience है यह phone उन लोगों के लिए है जो यह दिखाना चाहते हैं कि वो इस phone को afford कर सकते हैं और उनके लिए जो एक unique smartphone experience चाहते हैं क्योंकि Galaxy Fold अब तक का most powerful और most innovative smartphone है यह है ABP News आपको रखे आगे